Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY और आपका स्वागत है आपके इस Free Crash Course में। तो प्रीवियस लेक्चर में बच्चों हम लोगों ने कन्वेक्शन वाला पार्ट जो है वो स्टार्ट किया था, फोर्स कन्वेक्शन के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया था और कुछ कुछ चीज़ें like local heat transfer coefficient, local heat flux, ये सारी चीज़ें हमने देखी। एवरेज हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट कैसे निकाला जा सकता है, नसेल्ट नंबर, रेनॉल्ड्स, जो लोकल रेनॉल्ड नंबर होता है, क्रिटिकल रेनॉल्ड नंबर होता है, प्रांडल नंबर क्या होता है, हम लोगों ने कॉलबर्न एनालॉजी देखी। तो काफ़ी चीज़ें वहाँ पर देखा हम लोगों ने, पाइप फ्लो के बारे में बात किया, कैरेक्टरिस्टिक लेंथ के बारे में बताया, डिटस बॉल्टर इक्वेशन देखे। तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हम लोगों ने जो कन्वेक्शन में होती है वो कवर करी है। जल्दी जल्दी जितनी जल्दी मैं आप लोग को बता सकता था अच्छे से, वो मैंने पूरा ट्राई किया कि आप लोगों को इतने कम समय में जो लगभग पूरी चीज़ें हैं उसका एक पूरा ओवरव्यू आपको मिल जाए। तो कल हम लोगों ने दो क्वेश्चंस देखे थे, आगे के क्वेश्चन चलिए देखते हैं पहले, फिर मैं आपको फ्री कन्वेक्शन बताऊंगा। फ्री कन्वेक्शन से हम लोग कोई क्वेश्चन नहीं ले रहे हैं और जस्ट मैं बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को करनी होती फ्री कन्वेक्शन में, क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, और फिर आपका कन्वेक्शन वाला पार्ट एंड होगा और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बच्चों हीट एक्सचेंजर के बारे में देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोग देख पा रहे होंगे, आई होप आप लोग को प्रॉपरली विजिबल होगा। अगर क्लियरली विजिबल नहीं है so as as this board is in full size, आप थोड़ा अपने जो वीडियो की क्वालिटी है उसको बढ़ा सकते हैं, फोर एटी पी पे कर सकते हैं। चलिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है यहाँ पर, got it. A coolant fluid at 30 degree Celsius flows over a heated flat plate. तो बेसिकली ये आपको क्या दे दिया, ये दे दिया आपको T infinite. Heated flat plate maintained at a constant temperature of 100 degree Celsius, ये आपको टीएस दे दिया है। The boundary layer temperature distribution, यानी कि ये जो बात कर रहा है किसकी बात कर रहा है, थर्मल बाउंड्री लेयर की बात कर रहा है, क्योंकि बाउंड्री लेयर के अंदर वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन अगर बात कर रहा है तो वो हाइड्रोडायनेमिक बाउंड्री लेयर होगी, जबकि अगर टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा है तो वो थर्मल बाउंड्री लेयर होगी। ठीक है, तो ये थर्मल बाउंड्री लेयर की बात किया है। At a given location on the plate may be approximated as this. तो किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे ये इस तरह से उसको अप्रोक्सीमेट हम लोग कर सकते हैं, ये उसकी एक्सप्रेशन है। वाई जो है यहाँ पर मीटर्स में है, okay, and this is the distance normal to the plate. T is in degree Celsius, यहाँ पर जो टी है वो डिग्री सेल्सियस में है। If thermal conductivity of the fluid is 1.0 watt per meter Kelvin, local convective heat transfer coefficient आपको एच एक्स बताना है वाट पर मीटर स्क्वायर केल्विन में एट दैट लोकेशन। ठीक है, ओके, ये क्लियर है अपने को। सो यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों को देखो सरफेस का जो टेम्परेचर है वो गिवन है, आप लोग को फ्लूइड का टेम्परेचर जो है वो भी यहाँ पर गिवन है। ठीक है, आप लोग को टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन भी पूरी तरह से गिवन है, थर्मल कंडक्टिविटी भी गिवन है, लोकल हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट आप लोगों को निकालना है। तो सीधा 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 हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोगों को पता है इक्वेशन, क्या पता है इक्वेशन में कि देखो फिर से मैं डायग्राम रिपीट कर देता हूँ। ये आपके पास सॉलिड सरफेस जो होता है बच्चों, इसमें सबसे पहले हम लोग जो लोकल हीट फ्लक्स देखते हैं तो वो देखते हैं सॉलिड में। तो जो क्यू एक्स है लोकल हीट फ्लक्स, ये कंडक्शन के थ्रू सॉलिड के सरफेस पे यानी कि y इक्वल टू जीरो पे आता है। Then very first layer of the fluid में जाता है थ्रू अगेन कंडक्शन, ठीक है। तो क्यू एक्स जो है that is your heat flux, ये कंडक्शन के थ्रू y इक्वल टू जीरो तक आता है। देन जो वेरी फर्स्ट लेयर है, जो वेरी फर्स्ट लेयर है ऑफ द फ्लूइड, उसमें भी क्यू एक्स जो है वो जाता है कंडक्शन के थ्रू। देन उसके बाद रेस्ट ऑफ द फ्लूइड में ये हम लोग लेते हैं थ्रू कन्वेक्शन। तो कंडक्शन, कंडक्शन, कन्वेक्शन तीनों की वैल्यू क्या होती है, बराबर होती है। तो फ्लूइड के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है आपको, आपको के दे दिया है फ्लूइड का, आपको टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन भी दे दिया है। तो जैसे कि सपोज आप लोग ऐसा एक प्लेट लेते हो, तो ये जो टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन है इसका, ठीक है, ये जो टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन है इसका, इस तरीके का temperature distribution, this is T axis let us say, this is Y axis. तो ये आप लोगों को दिया हुआ है। इसका जो इक्वेशन है क्या है, thirty plus E, thirty plus seventy into e raised power minus Y, thirty plus seventy into e raised power minus Y, जहां पर वाई आपका मीटर्स में है, ये आप लोगों को गिवन है। तो यहाँ इजीली आप लोग बात कर सकते हो फ्लूइड में कि y इक्वल टू जीरो पर है ना dt by dy कितना होगा। So dt by dy at y equal to zero in your fluid, ये आप लोगों को पता है। ओके, इन फ्लूइड आप लोगों को यहां से पता है बेसिकली, नहीं कि हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन इजी है बहुत, ठीक है। इसके बाद आपको के भी दे रखा है, ठीक है, फ्लूइड का कंडक्टिविटी के भी आपको दे रखा है, के जो है, के फ्लूइड जो है that is one watt per metre kelvin, ये आप लोगों को गिवन है। अब हम लोगों को कुछ नहीं करना है, हमको बस ये लॉजिक लगाना है। कौन सा logic, Q X that is local heat flux of conduction in fluid, यहां सिर्फ कंडक्शन लिख रहा हूं, of conduction in fluid will be equal to local heat flux Q X for convection in the fluid, ठीक है। तो यहां से जाएगा minus K F into D T by D Y at y equal to zero, ये फ्लूइड के लिए है, ठीक है, इज इक्वल टू हो जाएगा H okay into T S minus T infinite, H X into T S minus T infinite. तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपको लोकल हीट फ्लक्स जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को इसको सॉल्व करना है, जस्ट आप लोग इसको डिफरेंशिएट करोगे बच्चों, टी को, टी जो दे रखा है ये टी का इक्वेशन है, इसको वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कीजिए, y इक्वल टू बच्चों जीरो पुट कीजिए, के आपको दे रखा है, के आप लोगों को एक बार मैं फिर से चेक कर लेता हूँ, आ, हाँ वन वाट पर मीटर केल्विन ही दिया हुआ है आप लोगों को, सारी वैल्यूज है। टी एस आपको हंड्रेड दे रखा है, टी इनफाइनाइट आपको थर्टी दे रखा है। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप लोगों को एच एक्स कितना मिला, ठीक है। इतना तो आप लोग कर ही सकते हो, है ना, सारा पूरा मेथड मैंने आपको बता दिया है, आप लोग इतना कर सकते हो, क्लियर है। तो इस तरीके का कल हमने एक क्वेश्चन लिया हुआ था और ये उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर बहुत से क्वेश्चंस आपको इस कॉन्सेप्ट पे दिखेंगे और हो सकता है कि इस साल अगर कोई क्वेश्चन आए तो इस कॉन्सेप्ट से आए, ऐसा हो सकता है क्योंकि ये रिपीटेड आपको देखने को मिला है, कई बार आता है। कन्वेक्शन से इस पार्ट से क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस रहते हैं, ठीक है। चलिएगा ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है वाटर स्पेसिफिक हीट दे रखी है 4.18 kilo joules per KG kelvin, enters a pipe at rate, mass rate दे रखा है आपको, m डॉट दे रखा है is equal to 0.01 kgs per second, ठीक है, at a temperature of 20 degree Celsius. तो ये आपको कभी भी याद रखना, जब भी ऐसा सिंगल टेम्परेचर देता है, जैसे कि यहाँ पर आपको पाइप है, जैसे ये पाइप है सर, तो इस पाइप के इनलेट पे बच्चों आपको टेम्परेचर दे दिया है ना, और एक आउटलेट पे टेम्परेचर दे दिया सपोज, ऐसा कुछ है ना। इस क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे ऐसी बता रहा हूँ, जैसे कि आपने को यहाँ पर एक सिंगल टेम्परेचर दे रहा है कभी भी, जैसे कि सपोज यहाँ पर 30 डिग्री सेल्सियस एक सिंगल टेम्परेचर दे दिया, यहाँ पर 80 डिग्री सेल्सियस एक सिंगल टेम्परेचर दे दिया, ये इनलेट का हो गया, एग्जिट का हो गया। तो कभी भी याद रखना ये जो टेम्परेचर है this is the bulk temperature at inlet, this is bulk temperature at outlet. Because मैंने आपको कल के लेक्चर में समझाया है, प्रीवियस लेक्चर में समझाया है कि सेक्शन पे, किसी भी पाइप सेक्शन पे बात करोगे तो over the cross section of the pipe there will be variety of temperature, है ना, वैरायटी ऑफ टेम्परेचर आप लोगों को देखने को मिलेगा, कभी भी सिंगल टेम्परेचर नहीं होता है। तो हम क्या करते हैं, उस सेक्शन पे मौजूद जितने पार्टिकल्स हैं उनको हम लोग एडियाबैटिकली मिक्स करते हैं और एक इक्विलिब्रियम टेम्परेचर अटेन करते हैं और उसको बोलते हैं हम लोग बल्क मीन टेम्परेचर, या उसको मिक्सिंग कप टेम्परेचर भी बोलते हैं, ठीक है। Okay, bulk mean bulk temperature is more famous, ठीक है। तो यहाँ पर बल्क टेम्परेचर है इनलेट पे, ये बल्क टेम्परेचर है एग्जिट पे ये, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको 20 डिग्री सेल्सियस दे रखा है that is T I, that is the bulk temperature at the inlet of the pipe. Okay, the pipe diameter is 50 mm, length दे रखा है 3 meters, is subjected to a wall heat flux QW in watt per meter square, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 अब पूछा इस डेटा के बेस पे, अगर QW आपके पास 2500 इंटू एक्स है, where x is in meters in the direction of flow, है ना, x equal to 0 लिया जाएगा इनलेट पे, the bulk mean temperature, the bulk mean temperature of the water leaving the pipe is, ठीक है। तो प-, यहाँ पर जो बल्क मीन टेम्परेचर होगा वाटर का जो कि एग्जिट पे, वो कितना होगा बोल रहा है। तो यहाँ हम लोग को ये प-, पाइप जो दे रखा है, ये जो पाइप दे रखा है, इसके इनलेट पे हमको टेम्परेचर दे दिया है 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है, x इक्वल टू 0 पे हमको x equal to L that is 3 metres पे हमको बताना है कि टेम्परेचर यानी कि टी ओ कितना होगा, ये हमको बताना है, ठीक है। अब यहाँ फर्स्ट जो क्वेश्चन नंबर 4 है, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ जो हीट फ्लक्स है इस फंक्शन ऑफ एक्स, यानी कि कांस्टेंट हीट फ्लक्स नहीं है, कांस्टेंट हीट फ्लक्स नहीं है। सो, सो हमको देखना पड़ेगा कि total L length of the pipe में कितना हीट आ रहा है, किस रेट से हीट आ रहा है, ठीक है। आपको दे रखा है हीट फ्लक्स दे रखा है, ठीक है, किसी पर्टिकुलर लोकेशन पे लोकल हीट फ्लक्स आपको दे दिया यहाँ पर 2500 into x watt per metre square, x जो है वो मीटर पे है। तो हम लोगों को क्या चाहिए, हम लोगों को तो भैया, भैया चाहिए कि इसमें टोटल कितना हीट आ रहा है, कि, किस रेट से हीट आ रहा है, ये हमको चाहिए, हमको कैपिटल क्यू चाहिए, रेट ऑफ Heat Transfer चाहिए। तो अगर मान लो क्यू कांस्टेंट रहता, सपोज यहाँ ये एक्स नहीं होता, ओनली 2500 होता सपोज, तो कुछ नहीं करना होता, हीट जो है, हीट जो है इस तरफ से आ रहा होता पाइप के सरफेस से इसके, है ना, फ्लूइड में आ रहा होता इस डायरेक्शन, रेडियल डायरेक्शन में हीट आ रहा होता, तो हम क्या करते, भाई हीट फ्लक्स क्या होता है? Heat transfer rate per unit area. तो जो एरिया है इस पाइप का, surface area, that is pi D into L, उससे डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देते तो हमको क्यू मिल जाता, राइट। अगर क्यू क्यू एक्स यानी कि लोकल हीट फ्लक्स जो है वो कांस्टेंट होता बेसिकली, तो हम लोग ये चीज कर सकते थे, लेकिन वेरी कर रहा है एक्स के अलोंग, है ना, कांस्टेंट नहीं है, लोकल वैल्यू एग्जैक्टली बोले तो, है ना, वेरी कर रहा है। तो उस कंडीशन में हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों को लेना होगा यहाँ पर इस तरह से एक एलिमेंटल स्ट्रिप, एक एलिमेंटल रिंग लेना होगा इस तरह से over the surface of cylinder, ठीक है। इसकी जो लेंथ होगी this is D x, okay. तो यहाँ पर जो एलिमेंट का एरिया कितना हो जाएगा, area of the element, surface area of the element क्या हो जाएगा, पेरीमीटर, पेरीमीटर कितना, pi into D, okay, into इसकी जो लेंथ है that is x, ठीक है, ये हो जाएगा। तो इस एलिमेंटल लोकेशन से कितना Heat Transfer rate मिल रहा है, डी क्यू कितना हो जाएगा, Q X, okay, Q X into D A S, that is 2500 into x, okay, into pi into diameter है 50 एम एम यानी कि 0.05 मीटर्स, ओके, इंटू डी एक्स। ये आप लोगों का हो रहा है, क्लियर बात है, ये आप लोगों का हो रहा है। So this is from the elemental area, okay. इसको इंटीग्रेट करेंगे हम लोग अगर, तो हम लोग को जो पाइप में Heat Transfer rate है वो मिल जाएगा। तो इस रेट से इस पाइप में हीट आया, ठीक है। सो ये आप लोगों को मिल जाएगा। तो हम लोग को इसको इंटीग्रेट करना होगा फ्रॉम 0 टू 3, ओके। Now ये जो हीट, जिस, जिस रेट से ये Heat Transfer आया है, ठीक है, ये हीट किसमें गई, ये हीट जो है, ये इस रेट से हीट जो है किसमें गई, फ्लूइड में गई, पाइप में गई, पाइप में जो फ्लूइड है that is water, उसमें गई। सो ड्यू टू दिस हम लोग इसको इक्वेट कर सकते हैं किससे, M C P D T से। आई बात समझ में, M C P D T से। तो जितना, जितनी हीट हम लोग बेसिकली एक, एक सपोज एक सेकंड में हम लोग इतनी हीट दे रहे हैं, तो एक सेकंड में फ्लूइड में कितनी हीट जाएगी, M C P D T. D T यानी कि चेंज इन टेम्परेचर कितना हो रहा है, T outlet minus T inlet, ठीक है। अब बोलोगे सर ये तो, अ, Heat Transfer हो गया जूल्स में, तो यहाँ पर आपको फ्लो प्रॉब्लम है ना, मास है M dot into C P into T O minus T I, तो इतना, इतना हीट इस रेट से इसमें हीट आया। So this value and this value must be equal, this value and this value must be equal, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट कर लेंगे हम लोग। यहां से आपको एम दे रखा है, एम दे रखा है आपको 0.01, 0.01 सीपी आप लोग को किलो जूल्स पर केजी कैल्विन दिया है, लेकिन यहाँ पर वॉट में आप लोग को बाकी के यूनिट्स दे रखी है। तो हम लोग क्या करेंगे, उसको कन्वर्ट कर लेंगे, ये हो जाएगा 4180, 4180 जूल्स पर केजी कैल्विन हो जाएगा। ओके, हमको आउटलेट टेम्परेचर टी नॉट या टी ओ कह लीजिए निकालना है। इनलेट पर बेटा टेम्परेचर आपके पास 20 है, तो यहां से आप लोगों को मिल जाएगा सॉल्व करने पर टी ओ की वैल्यू। ओके, तो टी ओ की जो वैल्यू है वो आ रही है यहां से आप लोगों की, ओके, यहां से वैल्यू आ रही है टू एक्स, Four one eight zero into three sixty, sixty two के आसपास आ रहा है, सिक्सटी टू डिग्री सेल्सियस ये आपके पास आउटलेट टेम्परेचर आ रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी वो आप लोग का राइट आंसर होगा, ठीक है। Option number B will be the right answer for question number 4। Next जो है क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 जो है उसमें क्या बोल रहा है देखो, उसमें बोल रहा है if Q W double dash यानी कि जो हीट फ्लक्स, मैंने क्यू एक्स लिख कर करना है, ठीक है, नो वरीज। नाउ यहाँ पर अब आपको कांस्टेंट वैल्यू दे दी, कांस्टेंट हीट फ्लक्स दे दिया, ठीक है। The convective heat transfer coefficient at the pipe outlet, यहाँ पर जो पाइप के आउटलेट पे जो, अ, लोकल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट है वो दे दिया आपको 1000 watt per metre square kelvin, okay. The temperature in degree Celsius at the inner surface of the pipe at the outlet is, तो सरफेस का टेम्परेचर हमको अब टीएस बताना है कि कितना होगा। अब यहाँ पर नोटिस करने वाली बात क्या है कि आपके पास जो, अ, हीट फ्लक्स है ओवर द पाइप वो कांस्टेंट है, तो अब हम लोग सीधा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर निकाल सकते हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर 5 में आप सीधा हीट ट्रांसफर निकाल सकते हो, आपका हो जाएगा ये जो क्यू एक्स है या फिर आपकी लिख दो क्यू डब्ल्यू डबल है जो क्वेश्चन दिया रहा है, इसके ऊपर पूरा पाइप का जो surface area that is pi D L multiply कर दो, तो this will be equal to Q, this will be equal to Q, है ना, that is five thousand, five thousand into zero point zero five into three metre जो कि लेंथ है, and this will be equal to what, this will be equal to what, this will be equal to M dot, M dot into C P into T O minus T I. अब बोलोगे सर पहले तो टी ओ निकाल चुके हैं ना, गलत। यहां पर देखना सेकंड केस जो है क्वेश्चन नंबर 5 जो है इसमें कांस्टेंट हीट फ्लक्स दे दिया है 5000 का, ठीक है। तो दैट इज वाई हमारा जो इस कंडीशन में outlet temperature of the fluid होगा वो पहले से अलग आएगा, पहले 62 आया, अभी 62 नहीं आएगा, अभी कुछ और आएगा, ठीक है। तो यहाँ वैल्यू लिखता हूँ, ये हो जाएगा 0.01 है 4180, okay, T O minus T I तो सेम है, सॉल्व करते हैं 5000, ओके, आ, पाई यहाँ मिस हो गया है, ये पाई लिख दिया मैंने, ठीक है, 5000 into pi into D into L is equal to 0.01 into 4180 into T O minus T I. तो ये कुछ आ रहा है आपके पास 76.368 डिग्री सेल्सियस के आसपास आपका आउटलेट टेम्परेचर ऑफ फ्लूइड है। ये आंसर नहीं है भैया, हमको ये नहीं पूछा, हमको पूछा है सरफेस का टेम्परेचर, हमको पूछा है सरफेस का टेम्परेचर। तो यहाँ पर जो Convection Heat Transfer होगा उसके थ्रू हम जानते हैं ये हो जाएगा आपके पास एच, ठीक है, एच Convection Heat Transfer के लिए लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पर H X into T S minus T infinite, है ना। अब यहाँ से लिख सकते हैं एग्जिट के लिए हम लोग जो क्यू एक्स है that is the local heat flux, okay, is equal to H x into, into T S minus outlet पे कितना टेम्परेचर फ्लूइड का टी ओ, ये हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर जो हीट फ्लक्स है कांस्टेंट हीट फ्लक्स है, है ना, तो 5000, लेकिन Heat Transfer कोएफिशिएंट क्या है, लोग उसकी वैल्यू लोकल वैल्यू कुछ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास जो दे रखा है क्वेश्चन में उस लोकेशन पे एग्जिट पे 1000 दे रखा है, टी एस हमको फाइंड आउट करना है, टी ओ आ चुका है 76.368, ठीक है, ये आ गया आप लोगों का। तो 5000, uh, is equal to 1000 into x minus 76.368, है ना। तो ये यहाँ से आ रहा है आपका कुछ T S is equal to 81.368, इसके अप्रॉक्स आ रहा है, ठीक है। This is your answer for your surface temperature at the outlet, at the outlet ये हो गया आपके पास। तो इसके अकॉर्डिंग जो क्लोजेस्ट आंसर है that is option number D will be the right answer, ठीक है। तो ये हमारा, ये हमारा जो पाइप का क्वेश्चन है वो हमने देखा, और इसके साथ हम लोग का जो कन्वेक्शन वाले पूरे क्वेश्चन जो मैंने रखे थे वो मैंने करवा दिए, ठीक है। अब हम लोग फ्री कन्वेक्शन वाला पार्ट जो है चलिए उसको डिस्कस करते हैं। तो, अ, हम लोग अब देखते हैं फ्री कन्वेक्शन के बारे में। देखिए कन्वेक्शन को बहुत स्टूडेंट्स है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, जितना आप लोग उस पर स्ट्रेस लोगे उतना ज़्यादा वो उसका जो टफनेस का लेवल है वो बढ़ते जाएगा। कन्वेक्शन में बहुत चीज़ें जो हैं आप लोगों को पढ़नी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है, जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको पढ़ाई है, है ना। तो ज़्यादा इसको इतना, इतना भी इसको अटेंशन मत देना कि इसके कारण टेंशन होने लग जाए, ठीक है, क्योंकि सर झुकाओगे तो पत्थर देवता हो जाएगा, इतना मत चाहो उसे वो बेवफा हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर तो फ्री कन्वेक्शन हम लोग देखते हैं, फ्री कन्वेक्शन है ना, ये हेडिंग डालिएगा फ्री कन्वेक्शन, फ्री कन्वेक्शन देखते हैं। तो फ्री कन्वेक्शन जैसे मैंने बताया था कि डेंसिटी डिफरेंस के कारण होता है, ठीक है। अब ये डेंसिटी डिफरेंस के कारण ऐसा क्या होता है कि चीजें बहाव, बहाव में आ जाती हैं, तो इसको समझना जरूरी है, ठीक है, इसको समझना जरूरी है। देखो क्या है, जैसे कि आपके पास कोई सरफेस है, जस्ट मैं एक सरफेस बना रहा हूँ, इस तरह से एक सरफेस बनाया, इस तरह से एक सरफेस बनाया मैंने, ठीक है। नाउ यहाँ पर अगर कोई लेटर से लिक्विड रखा हुआ है, इस तरह से कोई लिक्विड है, है ना, तो अब क्या होगा, सपोज आपका ये सरफेस जो है वो हायर टेम्परेचर पे, टी एस हायर टेम्परेचर पे है, फ्लूइड का टेम्परेचर टी इनफाइनाइट है, T S is higher than T infinite, इस तरह से सिचुएशन है। तो यहाँ पर जो पार्टिकल्स होंगे close to the solid surface which is at higher temperature, उनका टेम्परेचर बढ़ने के कारण उनकी डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है, डेंसिटी कम होगी। सो ये जो पार्टिकल्स हैं they are surrounded by the particles of higher density, ठीक है, इनके इधर जो पार्टिकल्स दिख रहे हैं they are of higher density. So जो डेंसिटी डिफरेंस जब क्रिएट होता है तो कोई, कोई भी चीज, जैसे आप खुद देख लो, एक लकड़ी का एक आप, अ, कुनबा लो, उसको डालो पानी में, तो क्या होगा, वो जो, जो प्लैंक है, wood plank, that will be floating on the water. Why? क्योंकि उसकी जो डेंसिटी है वो सराउंडेड जो वाटर है उसके, उसके कंपैरिजन में कम है।
एंड ये फ्लोट कर रहा है just because of buoyant force. तो जब भी कोई चीज हल्की होती है, यानी कि उसकी डेंसिटी उसके सराउंडिंग जो फ्लूइड है उसके कंपेयर में कम होती है, so that body will experience an upward thrust, जिसको बोलते हैं बायंट फोर्स। सिमिलरली यहाँ पर जो पार्टिकल्स हैं जिनकी डेंसिटी कम हुई, they will experience an upward thrust which is the buoyant force. So they will experience buoyant force. तो यहाँ पर in free convection, in free convection buoyant force comes into the picture, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेसहॉफ नंबर एक यूज करते हैं हम लोग, एक जो कि एक डायमेंशनलेस नंबर है, ठीक है, एक ग्रेसहॉफ नंबर यूज करते हैं हम लोग, जी आर बोलते हैं, ठीक है। This is the buoyant force, buoyant force, okay, into inertia force divided by, divided by viscous force square, okay, viscous force square. ये आप लोगों के पास होता है buoyant force into inertia force divided by viscous force square. This is, this is the Grashof number, ठीक है। तो यहाँ पर buoyant force को ये अकाउंट करता है, है ना, और ये जो नंबर है, जो डायमेंशनलेस नंबर है, this number is useful in the natural और you can say free convection, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला बन के आता है प्रॉपर वो ऐसा होगा आपके पास, G R is equal to rho square into L C cube, okay, into beta into G which is gravitational acceleration into delta T by mu square, ठीक है। बीटा जो है वो कंप्रेसिबिलिटी है, ठीक है, ये हो गया आपके पास। सो बीटा जो होगा that is given as 1 upon mean film temperature, mean film temperature बता चुका हूं आपको मैं, T S plus T infinite by two plus two seventy three कर देंगे तो ये केल्विन में हो जाएगा आपका, ठीक है, ठीक है। नाउ यहाँ पर जी जो है that is your gravitational acceleration, L C जो है that is your characteristic length. Now free convection के केस में characteristic length is bit difficult to remember, कुछ उसका ऐसा स्टैंडर्ड एक फॉर्मूला नहीं होता, लेकिन हाँ कुछ जो बेसिक स्टैंडर्ड्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो एलसी जो है that is your characteristic length, characteristic length या डायमेंशन कह सकते हो, कैरेक्टरिस्टिक लेंथ, ठीक है। इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो, okay, L C cube into G into beta into delta T. Delta T जो है that is surface temperature minus fluid temperature, T S minus T infinite, यही होता है डेल्टा टी, है ना, ओके, बाई न्यू स्क्वायर, इसको ऐसा भी लिख सकते हो, nu that is a kinematic viscosity square, ये हो जाएगा, ओके। नाउ जब फ्लूइड फ्लो होगा, जैसे कि सपोज आपके पास कोई ऐसा कोई एक वर्टिकल प्लेट सपोज आप एक एज्यूम करो, है ना, ये सरफेस टेम्परेचर इसका टी एस है, सराउंडेड जो फ्लूइड है उसका टेम्परेचर टी इनफाइनाइट है। सो जब चीजें गर्म होंगी तो गर्म होगा, डेंसिटी कम होगी फ्लूइड्स की, तो बायंट फोर्स के कारण फिर ऊपर की तरफ यहाँ पर फ्लो होगा, ठीक है, ऊपर की तरफ फ्लो होगा, तो इस तरह से इसमें जो है बाउंड्री लेयर बनेगी, इस तरह से इसमें बाउंड्री लेयर बनेगी आपकी। क्लियर बात है? ओके, क्लियर बात है। This is your, let us say this is your Y direction, this is let us say your X direction, okay. तो यहाँ पर जो this is temperature T, okay, इस तरह से आप लोग को टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन दिखाई देगा। This is your temperature distribution, okay, this is your velocity distribution. यहाँ पर मैंने माना है कि जो हाइड्रोडायनेमिक बाउंड्री लेयर है और जो थर्मल बाउंड्री लेयर है, ठीक है, दोनों का, दोनों ओवरलैप कर रही है, यानी कि दोनों की थिकनेस बराबर है। ये कब होता है ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि हाइड्रोडायनेमिक बाउंड्री लेयर और थर्मल बाउंड्री लेयर कब ओवरलैप करेगी, ये आपको बताना है, ठीक है। नाउ देखिएगा, ये हो गया और ये रह गया आपके पास वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ये हो गया आपके पास इसका वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो इस तरह से ये क्या हो रहा है, जिसमें हीटिंग हो रही है फ्लूइड की, हीटिंग है ना ऑफ फ्लूइड, और इसका जस्ट अपोजिट बनेगा कूलिंग ऑफ फ्लूइड के केस में। तो इस तरह से बाउंड्री लेयर यहाँ पर आप लोग को बनती हुई दिखाई दे रही है। क्लियर बात है, बाउंड्री लेयर आप लोग को यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ पर हीटिंग का केस हो रहा है। अब अगर यहाँ पर कूलिंग हो रही होगी तो इसका जस्ट अपोजिट होगा, जस्ट अपोजिट होगा क्या, इस तरीके का दिखाई देगा। देखो अगर यहाँ पर, यहाँ पर कूलिंग हो रही होगी तो जो फ्लूइड है उसकी जो डेंसिटी है कम करोगे तो डेंसिटी बढ़ जाएगी, चीजें नीचे की तरफ सेटल होने लग जाएगी इस तरह से। This is cooling, cooling of fluid, okay. तो यहाँ पर आपके पास जो टी इनफाइनाइट है वो ज्यादा होगा, टी एस आपके पास कम होगा। So T S will be less than T infinite, T S will be less than T infinite, okay, T S will be less than T infinite, ये हो जाएगा। नाउ यहाँ पर भी देख सकते हो आप, क्योंकि बाउंड्री लेयर बनी है ना, यहाँ पर भी बाउंड्री लेयर बन रही है, तो हाइड्रोडायनेमिक बाउंड्री लेयर भी होगी और थर्मल बाउंड्री लेयर भी होगी, ऑब्वियस सी बात है। और दोनों को, दोनों बिहेवियर्स को ब्रिज करने वाला जो पैरामीटर है that is Prandtl number, that is momentum diffusivity divided by the thermal diffusivity, that is your Prandtl number, वो भी यहाँ पर यूज होगा। तो इस केस में जब हम लोग नसेल्ट नंबर की बात करेंगे, Nusselt number N U which is H into L C by K, this will be function of Grashof number into Prandtl number and Prandtl number, है ना, Grashof number and Prandtl number. आप चाहो तो Grashof number into Prandtl number भी लिख सकते हो, वो बताता हूं मैं क्या होता है, ठीक है। तो Grashof number into Prandtl number, या ऐसा भी कह सकते हो Grashof number and Prandtl number का ये फंक्शन होता है। जो Grashof number into Prandtl number यहाँ यूज होता है नेचुरल कन्वेक्शन में, that is known as Rayleigh number, Rayleigh number, okay, that is your Grashof number into Prandtl number, ठीक है। नाउ यहाँ पर कभी भी, यहाँ पर कभी भी अगर हमारे पास है ना वर्टिकल कोई भी प्लेट होगी, कोई वर्टिकल बॉडी होगी, वर्टिकल सरफेसेस, कोई अगर वर्टिकल सरफेस है, कोई अगर वर्टिकल सरफेस है लाइक वर्टिकल प्लेट या वर्टिकल सिलेंडर, तो बच्चों उसमें एलसी जो होगा वो हाइट के बराबर होगा। कैरेक्टरिस्टिक लेंथ किसके बराबर होगी, हाइट के बराबर होगी, चाहे वर्टिकल सिलेंडर हो चाहे वहाँ पर आपका वर्टिकल प्लेट हो। अगर हॉरिजॉन्टल सिर्फ कोई बॉडी हुई, जिसमें आपको मेजरली दिया जाता है हॉरिजॉन्टल सरफेसेस की जब बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल है हॉरिजॉन्टल सिलेंडर। जैसे कि हॉरिजॉन्टल सिलेंडर दे दिया इस तरह से, तो इसका जो डाया होगा that will be equal to the characteristic length, that will be equal to the characteristic length. Okay, so this was about the natural convection in very, uh, short. Okay, and I hope आप लोगों को ये चीजें याद रहेंगी। इससे ज्यादा चीजें आप लोगों को याद नहीं रखनी है, ठीक है। क्रैश कोर्स में इतना मैं आप लोग को बता पाऊंगा। अगर इससे, इसके बारे में और डिटेल में जानना है तो आप लोग बिल्कुल जो GATE ACADEMY का फुल कोर्स है वो बिल्कुल परचेस कर सकते हैं, ठीक है। और हम लोग फिर बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे सारी चीजों को, है ना। अब देखो कुछ सिचुएशन जो होती है उसमें, अ, सिर्फ फोर्स कन्वेक्शन हो रहा होता है, कुछ सिचुएशन में आपका फ्री, सिर्फ और सिर्फ फ्री कन्वेक्शन हो रहा होता है, और कुछ सिचुएशन में हो सकता है कि दोनों हो रहे हो, यानी कि फोर्स प्लस फ्री दोनों हो रहे हो। तो जैसे कि सपोज आपके पास कोई सिलेंडर है, इस तरह से दिखाई दे रहा है, ऐसा कोई सिलेंड्रिकल बॉडी है, तो इसमें अगर आप लोग फोर्स कन्वेक्शन दे रहे हो तो फोर्स कन्वेक्शन के लिए आप लोगों को जो फ्लूइड है उसको फोर्सफुली एक पर्टिकुलर वेलोसिटी पे फ्लो करवाना पड़ेगा। Okay, so if there is a force convection, ठीक है, यहाँ पर सरफेस टेंशन लेट से इसका टी ऐसे इस तरह से, so this will, this fluid will move like this, इसके ऊपर जाएगा इस तरह से, और काफी लॉन्ग डिस्टेंस तक के ये due to this force, external force, इस पे इस तरह से फ्लो होगा। इसमें बीच में आपको वेक्स एक्सेट्रा भी इस तरह से बाउंड्री सेपरेशन के कारण दिखाई देंगे। Okay, so this is your forced convection, this is your forced convection, this is your forced convection. इस पे इस तरह से फ्लूइड फ्लो होगा over the cylindrical surface and after some point, okay, the the layer will separate from the surface. तो उसके बाद फिर आपको एडीज एंड वेक्स जो है यहाँ पर बीच में दिखाई देंगे, हाई टर्बुलेंट जोन यहाँ पर आप लोग को दिखाई देगा, ठीक है। अगर मान लीजिए फ्री कन्वेक्शन हो रहा होगा तो जैसे कि ये हॉट सरफेस है at a uniform temperature let us say TS, तो इसके सराउंडिंग में जो भी गैसेस है वो इसके सरफेस पे आके गर्म हो जाएंगी और वो गर्म होंगी तो हल्की हो जाएंगी और इस तरह से ऊपर उठ रही होंगी due to the density difference और you can say buoyant force. गर्म जब डेंसिटी डिफरेंस के कारण हो क्या रहा है, डेंसिटी डिफरेंस के कारण बायंट फोर्स सेटअप हो रहा है, उस बायंट फोर्स के कारण ये ऊपर की तरफ उठने लग जाएंगी। तो यहां पर क्या हुआ बच्चों, यहां पर हुआ आपके पास फ्री कन्वेक्शन, फ्री कन्वेक्शन, ठीक है, यहां पर हुआ फ्री कन्वेक्शन। अब जैसे कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है, okay, right after the body, right after the body इस तरह से फ्लूइड ऊपर की तरफ फ्लो हो रहा है। तो इसका मतलब ये कि जो आप वेलोसिटी को प्रोवाइड किए फ्लूइड को, that is not that high, है ना, कि ये काफी दूर तक ट्रैवल करे। थोड़ी देर बाद तो ऊपर ऑब्वियसली बात है लिफ्ट होगा ही, लेकिन एक, एक प्रोमिनेंट डिस्टेंस ट्रैवल करता है। इसमें देखो just next to the body, यहां से थोड़ा आगे चल के वो ऊपर की तरफ लिफ्ट हो रहा होगा। अब बोलोगे सर ऐसे में तो हम लोग कभी बता ही नहीं पाओगे। यस, कभी नहीं बता पाओगे कि फ्री कन्वेक्शन हो रहा है या फोर्स कन्वेक्शन हो रहा है या दोनों एक साथ हो रहा है। तो इसके लिए कुछ हमको आंकड़े चाहिए होंगे, कुछ नंबर्स चाहिए होंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर इस तरह का अगर देखने को मिल रहा है तो पहले तो बोल सकते हैं हम लोग देख करके फोर्स प्लस फ्री दोनों हो रहा है। तो इस चीज को बताने के लिए हम लोग ये यूज करते हैं, the ratio of Grashof number and Reynold number square, ठीक है, रेनॉल्ड नंबर स्क्वायर, ठीक है। So G R upon R E square ये यूज करते हैं। If this number is very small as compare to 1, तो इसका मतलब है रेनॉल्ड नंबर जो है वो ज्यादा है। Reynold number belongs to the force convection, जहां पर इनर्शिया फोर्सेस एक्सेट्रा के बारे में प्रोमिनेंटली बात करते हैं। अब बोलोगे सर जो ग्रेसॉफ नंबर था उसके फॉर्मूले भी आपने इनर्शिया फोर्स लिखा है, तो बेटा इनर्शिया फोर्स जो, जो आपकी नेचुरल कन्वेक्शन वाले, अ, प्रॉब्लम्स पे जो होगा वो काफी कम होगा, ठीक है, काफी स्मॉल होगा, ठीक है, स्मॉल फोर्स होगा काफी वो, ठीक। नाउ, अ, यानी कि उतना प्रोमिनेंट नहीं होगा बेसिकली अगर बोले तो। तो यहाँ पर जो रेनॉल्ड नंबर है that is high as compare to the Grashof number, this ratio is very small as compare to 1। तो ये क्या होगा, ये कंडीशन अगर ऐसा मिल रहा है तो उसको बोलेंगे कि यहाँ फोर्स या कह सकते हो purely, purely, purely forced convection मिलने वाला है, ये बोलेंगे। अगर Grashof number by Reynold number square is almost equal to 1, तो ये आप लोगों को मिलेगा फोर्स्ड प्लस फ्री कन्वेक्शन आपको मिल रहा होगा, फोर्स प्लस फ्री कन्वेक्शन आपको मिल रहा होगा। अगर, अगर आप लोगों का Reynold number by, sorry, Grashof number by Reynold number square is very very greater than 1, तो उस कंडीशन में हम बोलेंगे कि यहाँ पर purely free convection, okay, free convection देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों के पूरे कन्वेक्शन वाले पार्ट के बारे में। नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों हम लोग देखेंगे हीट एक्सचेंजर, जहां से काफी क्वेश्चन आपके गेट एग्जामिनेशन में आते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोग से मिलूंगा नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much, love you all.